बेबी जिराफ जब जन्म लेता है, करीब आठ दस फुट की ऊंचाई से नीचे गिरता है। अगर गर्दन के बल गिर गया तो किस्सा खत्म, और अगर बच गया तो माँ टांगों के बीच में अपनी टांग फंसाकर ऊपर की तरफ उछालती है। डरता हुआ बेबी जिराफ कांपते पैरों से जमीन पर आकर गिरता है। ये क्या? माँ उसे दोबारा ठोकर मारती है और इस बार की ऊंचाई पिछली बार से ज्यादा होती है। जिराफ के बेबी को समझ नहीं आता ये क्या है। डर के मारे वो खड़ा हो जाता है और तीसरी बार माँ जब उसे टांगों के बीच में फंसा कर और लात मारती है तो और ज़्यादा ऊंचाई से आकर जब वो गिरता है तो इतना सशक्त हो चुका होता है कि पैरों पर खड़ा होकर चलने लगता है। अगर उसने चलना नहीं सीखा तो माँ को पता है शेर, बाघ और दूसरे जंगली जानवर उसको खाने के लिए आतुर है। इसलिए बच्चे को चलना और भागना सिखाना अत्यंत ज़रूरी है। बिल्कुल इसी तरह से हमें भी अपने बच्चों को इतना सशक्त और इतना कठोर बनाना चाहिए ताकि वो जीवन की समस्याओं को झेल सकें।